हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? Welcome back. तो आज मैं शेयर कर रही हूँ आप लोगों के साथ डेली Kitchen cleaningroutine, जो कि बहुत ही सिंपल है और होपफुली कि आपको इससे थोड़ी बहुत हेल्प मिलेगी। तो बच्चों के स्कूल खुल चुके हैं, मॉमीज़ का रूटीन वैसे ही चालू हो जाएगा। तो आजकल थोड़ा सा टाइम मेरे पास भी कम है। आ, मैं एक होम मेकर हूँ तो घर पे रह के थोड़ा सा टाइम रहता है एक्स्ट्रा। आप होम मेकर होने के साथ साथ अगर आप जॉब भी करते हैं तो टाइम का तो जो आ, रहता ही है इशू कि थोड़ा टाइम कम पड़ता है, तो उसी तरह से आपको चीज़ें मैनेज करके चलनी पड़ती हैं। और जब आप घर पे रहते हो तो आपके पास थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम होता है, आपकी सहूलियत होती है, आप उस हिसाब से अपना काम एडजस्ट कर लेते हो। तो नो डाउट यहाँ पे वर्किंग वुमेन और हाउस वाइफ में थोड़ा सा डिफरेंस तो रहता ही है, क्योंकि मैं एज अ वर्किंग वुमन भी काम कर चुकी हूँ अराउंड सेवन टू एट ईयर्स, और अब मैं फुल टाइम होम मेकर हूँ, तो वो भी तो दोनों एक्सपीरियंस है मेरे पास। तो अपने एक्सपीरियंस के बेस पे ही मैं आप लोगों के साथ अपना जो जो रूटीन है वो शेयर कर रही हूँ। और आजकल मैं थोड़ा सा बिजी हूँ, सेम जॉब तो मैं नहीं कर रही हूँ, लेकिन कुछ ऐसा ही काम चल रहा है, या ये कहूँ कि थोड़ा उससे ज़्यादा ही बिज़ी हूँ, तो घर की तरफ बहुत कम ध्यान दे पा रही हूँ। लेकिन मुझे सफाई पसंद है तो मैं उसको फुल्ली इग्नोर नहीं कर सकती हूँ, तो इसीलिए थोड़ा-थोड़ा जैसे मैं काम को मैनेज कर सकती हूँ वो चीज़ आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। क्योंकि मुझे आइडिया है कि जब अगर मैं थोड़ा बिज़ी होके और मैं चाहती हूँ मेरा घर हमेशा साफ़ सुथरा रहे, तो उसके लिए जो चीज़ें मैं करती हूँ वो हो सकता है आपके लिए भी काम आए। इससे पहले की जो किचन क्लीनिंग वीडियोज़ अगर आप वो देखेंगे तो मैंने उसमें थोड़ा सा टाइम लगा करके ही क्लीन किया है, लेकिन जैसे मैंने आपको बताया कि टाइम का थोड़ा सा प्रॉब्लम रहता ही है अगर आप वर्किंग होते हो या आप दूसरे किसी काम में बिज़ी हो, तो उसके साथ भी आप अपने घर को मैनेज करके और अच्छे से उसको रख सकते हो, और वो भी बिना किसी हाउस हेल्पर के। मेरे पास कोई हाउस हेल्पर नहीं है, लेकिन फिर भी मैं अपने घर को मैनेज करने का ट्राई करती हूँ। तो बच्चों के स्कूल खुल चुके हैं और परी ने पहनी थी आज फर्स्ट टाइम स्कूल ड्रेस। इससे पहले वो घर की ड्रेस में ही जा रही थी, तो बहुत ज़्यादा क्यूट लग रही थी, सुपर क्यूट लग रही थी। तो मैंने उसकी वीडियो शेयर कर दी है आप लोगों के साथ में। आ, तो परी जा रही थी, फिर मुझे याद आया कि अरे तुमने फ्रूट तो लिया ही नहीं है, क्योंकि परी को मैं सुबह एक फ्रूट दे देती हूँ, वो आ, स्कूल पहुँचते पहुँचते गार्डन में बैठ के खा लेती है। तो उसको पसंद था आ, जो है आ, पेयर उसको बहुत ज़्यादा पसंद है, एप्पल है, पेयर है, तरबूज है, बट पेयर जैसे वो खा सकते हैं गाड़ी में बैठ के या फिर एप्पल, तो मैंने उसको जो उसको लेना था मैंने बास्केट दे दी, उसने ले लिया। तो इस तरह से बच्चों को एक चीज़ को खाने के लिए फ़ोर्स ना करके अगर हम उनको चॉइस देना तो वो उससे बहुत अच्छे से इंजॉय करते हुए खाते हैं। तो चलिए मेरे दोनों बच्चे जा चुके हैं। सुबह नीरव का टिफ़िन पैक कर दिया था, आप लोगों को दिखाया था, और अभी परी भी चली गई है। परी का टिफ़िन पैक नहीं करती हूँ क्योंकि उसको स्कूल से ही प्रोवाइड होता है लंच। तो सबसे पहले मैं क्या करती हूँ, जैसे आपने मोस्टली आप सुबह ना वो खाना बनाइए जो सब लोग इंजॉय कर ले, जो सब लोग खा पाएँ। जैसे अगर सुबह आप बच्चों के लिए कुछ और बना रहे हो, अपने लिए कुछ और बना रहे हो तो उससे ज़्यादा टाइम लगेगा। इसलिए एक बार शाम को बैठ के एक बार डिसाइड कर ले, आप पूरे वीक का भी डिसाइड कर सकते हैं कि मॉर्निंग में क्या बनेगा। जैसे कि जो पनीर रोटी है या पनीर पराठा है, मेरे घर में पनीर रोटी ही मोस्टली प्रेफर करते हैं हम सब लोग, पराठा बहुत कम बनता है। तो पनीर रोटी मैंने डिसाइड की थी और पनीर रोटी हम सबके लिए मैंने बना दी है। बच्चे का अपना नीरव लेके जा चुका है और मैंने अपनी और विनोद की बना करके रख ली, परी भी खा के जा चुकी है। उसके बाद मैंने आ, मेरा जो एक काम है वो फिनिश हो गया। आपको दो दो आपको ब्रेकफास्ट वगैरह नहीं बनाने पड़ेंगे, आपका काम एक में ही डन हो जाएगा। उसके बाद आप जो भी चीज़ें आप लेते हो ना, जैसे कि एक घी का बर्तन था, मैं तो मैंने इसे क्या किया, टिश्यू पेपर से इसको क्लीन कर दिया। आप चाहे कितनी भी कोशिश कर ले, जब भी आप घी यूज़ करते हो तो घी का जो बर्तन होता है ना उसके चारों तरफ चिकनाहट रहती ही है, तो इसलिए हमेशा एक टिश्यू पेपर रखें और उससे क्लीन करके उसको वापस रख दें। तो इससे क्या होगा, वो बर्तन तो आपका क्लीन रहेगा ही, साथ में जो जिसके अंदर आपने उसको रखे ना, वो बास्केट या जो भी आपकी ट्रे होती है वो भी क्लीन रहेगी। जब भी खाना बनाते हैं तो इस तरह का एक नैपकिन पेपर ज़रूर बिछा लेनी चाहिए। तो इससे आप देख सकते हैं बहुत सारा आटा इस कपड़े के ऊपर है और बहुत कम जो आटा है वो मेरे काउंटर टॉप पे फैला हुआ है। तो इससे आपका काम जो है काफ़ी ईजी हो जाता है और काउंटर टॉप आपका ऑलमोस्ट क्लीन रहेगा। उसके बाद जब आप इस जो आपका काउंटर टॉप पे जो भी आपका चीज़ें गिरी हुई हैं उसको टिश्यू, उस सेम टिश्यू पेपर की हेल्प से आपको ज़्यादा वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। सेम एक टिश्यू पेपर आपके बहुत सारे काम कर देगा। उस टिश्यू पेपर की हेल्प से सारा जो भी आपका ये डस्ट होता है ना उसको एक जो आपकी प्लेट होती है या कोई बर्तन जो आपको धोना है उसी में उसको इकट्ठा कर ले, उसको नीचे ना गिराए। तो इससे होगा क्या कि आपका जो काउंटर टॉप से जो आपने उठाया है ना डस्ट, वो नीचे नहीं गिरेगा, आपका नीचे वाला जो फ्लोर है वो भी क्लीन रहेगा। उसके बाद जब भी आप कोई भी जो चीज़ें यूज़ करते हो, कोई भी छीलने के लिए सब्ज़ी छीली है आपने या दूध के पैकेट वगैरह हैं, उनको एक प्लेट में ही इकट्ठा करते जाए और फिर लास्ट में उसको आप अपने डस्ट बैग में डाल सकते हैं। एक और मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ मैंने देखी है कि जो नाइफ़ वगैरह होते हैं ना, लोग उसको जैसे यूज़ करने के बाद और उसको सिंक के अंदर ही डाल देते हैं, तो ऐसा ना करें, इससे आपके हाथ कटने का डर रहता है और ये मैंने कई बार देखा है। तो इसलिए मैं हमेशा जब भी नाइफ़ होते हैं ना तो उनको मैं साथ के साथ वॉश कर देती हूँ या फिर उनको अलग रख देती हूँ। सेम इसी तरह से जब आप चाय की जो छलनी होती है ना उसको पतीले के अंदर ना डालें, इस तरह से ना डालें। अगर इसके अंदर चाय बची होती है ना तो छलनी बहुत ज़्यादा गंदी हो जाती है। और सारी चीज़ें मैं आपको अपने एक्सपीरियंस के साथ ही बता रही हूँ, मैंने देखा है वही चीज़ आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। इस तरह से आप छलनी को ऊपर रख दें तो इससे क्या होगा ना, उसको ये जो अंदर वाला बाहर वाला जो हिस्सा होता है ना वो गंदा नहीं होगा, वो साफ़ रहेगा और आपको उसको क्लीन करने में ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना पड़ेगा। तो हमेशा इस चीज़ का ध्यान रखें, छलनी को या तो पतीले के ऊपर इस तरह रख दें या फिर किसी कप के ऊपर अलग से रख दें, उसको पतीले के अंदर ना छोड़ें। तो चलिए मेरी चाय बन गई है, मैं इंजॉय कर लेती हूँ। <laughs> तो यहाँ पे चाय तो बन गई है, तो इसलिए जो पतीला है ना उसमें भी आप पानी डाल करके रख दें। उसके बाद बारी आती है जब आपके पास कोई बड़ा बर्तन होता है, जैसे कि मेरे पास जो दूध है कल वो एक्सपायरी डेट का था तो मैंने सारे दूध को बॉईल कर लिया, वो फटने से बच गया और मैंने उसकी जमा दी है दही। और दही देखिए बहुत अच्छे से जमी है, एक्चुअली मेरे हस्बैंड ने जमाई थी, मैंने नहीं, लेकिन हाँ दही बहुत अच्छे से जमी है। तो अब मैं क्या करूँगी, अब जो बर्तन है वो मेरे पास बड़ा बर्तन है, काफ़ी बड़ा बर्तन है ये, आप देख सकते हैं इसको कितना स्पेस चाहिए। तो मैं इस बर्तन की सारी दही को इस छोटी सी जो है हमारे यहाँ पे इसको डोलची बोलते हैं, डोली बोलते हैं, तो उसके अंदर मैं डाल के रख दूँगी, या फिर कोई भी आपके पास जग वगैरह है तो आप उसमें ट्रांसफ़र कर लें। कहने का मतलब है जो भी आपके पास चीज़ें बची हुई हैं, लेफ़्ट ओवर है, अगर वो चाहे कुकर है या कढ़ाई है, कोई भी बड़ा सामान है जिसके अंदर आपने खाना बनाया है, उसको छोटे बर्तन में ट्रांसफ़र करके रख दें। तो इससे आपका जो है एक तो आपके फ्रिज में भी स्पेस बचेगा और दूसरा एक विजुअल जो क्लटर होता है ना वो नहीं होगा और आपका किचन नीट एंड क्लीन लगेगा। उसके बाद बारी आती है हमारे गैस स्टोव को क्लीन करने की। तो गैस स्टोव को मैं हमेशा ही पहले विम लिक्विड से, देन गीले एंड सूखे कपड़े से उसको क्लीन करती हूँ और इसके लिए मैं माइक्रोफाइबर क्लोथ का यूज़ करती हूँ। इससे बहुत जल्दी जो चीज़ें हैं वो क्लीन हो जाती हैं और कोई भी पीछे आपके रोआ वगैरह नहीं बचता है। सेम इसी तरह से जो पीछे की तीन चार टाइल्स होती हैं उस पर भी मैं साथ के साथ उसको क्लीन कर देती हूँ। तो इससे क्या होता है, जब भी आप खाना बनाइए ना, कुछ ना कुछ पार्टिकल्स तो उस आपके पीछे वाले टाइल पे जाके चिपकते ही हैं और आप उसको अगर साथ के साथ क्लीन कर देते हैं तो इसके जो आपका काम है वो आगे वाला जो काम है वो एक्सटेंड हो जाता है और आपको अपने लिए टाइम मिल जाता है। जब मैं इसको साथ के साथ क्लीन करूँगी ना तो मुझे जो गंदगी है वो दिखेगी भी नहीं, क्योंकि होगी ही नहीं। तो जो मेरा वीक जो मंथली क्लीनिंग होती है ना वो मेरी डेली हो जाती है। तो इस तरह से आप डेली क्लीनिंग करके अपने लिए जो अलग से टाइम है वो निकाल सकते हैं। Kitchen आपका साफ़ सुथरा रहेगा, मैनेज रहेगा, वो तो एक है ही प्लस पॉइंट। साथ में आपका जो टाइम यहाँ पे सेव इस तरह से होता है कि जो चीज़ आपको महीने में करनी थी वो जा करके अब आप दो महीने में क्लीन करोगे। सेम इसी वे से, वे से जो काउंटर टॉप होता है उस पर भी मैं विम लिक्विड वाला जो मैं स्क्रब होता है उसको घुमाती हूँ, स्पेशली गैस के पीछे और नीचे से, एंड जो माइक्रोफाइबर क्लोथ है उससे भी जो गीला वाला है उससे मैं इसको क्लीन कर देती हूँ। तो ये बिल्कुल साफ़ हो जाता है, तो कोई भी फूड पार्टिकल्स बचता नहीं है। इससे जो चींटी कॉकरोच वाली प्रॉब्लम होती है ना वो भी सॉल्व हो जाती है। एक बार इसको अपना के देखिएगा, एटलीस्ट दस पंद्रह दिन इसको करके देखिएगा तो बहुत आपको फ़र्क पड़ेगा। उसके बाद आ जाती है मेरी जैसे जो छोटी छोटी ऐसे विंडोज़ वगैरह होती है ना किचन में, उनको जो इग्नोरिंग हो जाता है, तो यहाँ पे क्या होता है मिट्टी जाके डस्ट जो है एक्यूमुलेट हो जाता है। तो हर दूसरे तीसरे दिन मैं इसको भी क्लीन कर देती हूँ, क्योंकि जब जो चीज़ आपको बिल्कुल सामने दिखाई देती है ना, जो विजुअल क्लटर होता है वो आपका हट जाता है, जो गंदगी होती है वो हट जाती है, तो चीज़ें साफ़ सुथरे लगेंगी तो आप भी खुश रहेंगे। और उसके बाद मेरी बारी आती है बर्तन क्लीन करने की। तो बर्तन जो है क्लीन करने के लिए मैं क्या करती हूँ, पहले जो इनको ना पानी में से निकाल के जूठन उतार के साइड में रखती हूँ और फिर एक बार जो है मैं अपने जो मेरा सिंक है और उसको मैं क्लीन कर लेती हूँ विम लिक्विड की हेल्प से। इससे क्या होता है, जो चिकनाहट होती है ना वो नहीं रहेगी, वो हट जाएगी और आसपास के टाइल्स पे भी जो गंदगी है वो निकल जाएगी। तो जो आप बर्तन अब आप जो साबुन लगा करके रखेंगे ना तो वो साफ़ वाली जगह पर रखेंगे, तो इससे जो आपके बर्तन हैं वो क्लीन रहेंगे। जो चिपचिपाहट बच जाती है ना बर्तनों में, वो कभी भी नहीं होगी। इस तरह से आप बर्तनों को क्लीन करके देखिएगा। तो यहाँ पे आ, मैंने बहुत अच्छे से अपने सिंक को क्लीन कर दिया है, जो मेरे आ, जो भी स्क्रबर वगैरह थे उनको भी वॉश कर दिया है और अब मैं साबुन लगा करके और सारे बर्तनों को वापस से सिंक में रख दूँगी और इसके बाद जो मैं अपने बर्तन हैं उनको वॉश करूँगी। और जब भी आपके सिंक में बर्तन इकट्ठे हो ना तो आप उनको साथ के साथ क्लीन कर ले, तो उससे जो टाइम है वो काफ़ी सेव हो जाता है, बर्तन इकट्ठे नहीं होते हैं। और एक कपड़ा ज़रूर लगा लें, आपने देखा होगा भी मैंने एक कपड़ा अपने सामने रखा है, तो इससे आपके कपड़े भी गंदे नहीं होंगे और पानी जो छींटे आपके ज़मीन पे जाके गिरते हैं ना, फिर वहाँ पे जो कीचड़ हो जाता है, गंदा सा हो जाता है, वो नहीं होगा। तो एक कपड़ा जो भी आपके पास पुराना टावल हो ना वो रख लें, आपको एक्स्ट्रा आपको बाय करने की रिक्वायरमेंट नहीं है, तो उससे भी आपका जो पानी है नीचे नहीं गिरेगा और किचन आपका क्लीन रहेगा। तो बस इसके बाद मैं जो मेरे स्क्रबर हैं उनको मैं अच्छे से वॉश कर दूँगी। तो आपके मैंने बहुत सारे कमेंट आते हैं जो स्क्रबर वगैरह उसमें स्मेल हो जाती है, तो इनको कुछ भी आपको एक्स्ट्रा एफर्ट करने की ज़रूरत नहीं है। इस तरह से पानी में से उनको अच्छे से वॉश कर दे हर बार, और फिर इस तरह से कोई भी जो आप सुखाने वाला ना जिसके अंदर से पानी निकलता रहे, पानी इकट्ठा ना हो, ऐसे चीज़ में ना रखें। ये जो मैंने लगाया है स्क्रबर रखने के लिए, इसके नीचे से पानी ड्रिप होके आ जाएगा और ये बिल्कुल सूख जाएंगे और एयर भी सर्कुलेट होती रहेगी। तो इनको हमेशा अच्छे से वॉश करके और सूखने के लिए रख दे, तो कभी भी आपके स्क्रबर में स्मेल नहीं होगी। सारी चीज़ें वॉश करने के बाद एक सूखा कपड़ा लेकर के आप अपने टाइलें और वॉश बेसिन के चारों तरफ टाइल्स वगैरह हैं उनको भी क्लीन कर दें, पानी को सुखा दें। स्पेशली मानसून सीज़न है तो इससे जो है किचन साफ़ रहेगा तो स्मेल भी नहीं होंगी। तो देखिए मेरा किचन हो गया है नीट एंड क्लीन और इसमें मैंने वही सफाई की है जो कि टाइम की शॉर्टेज की वजह से बहुत ज़रूरी थी और आप भी इस तरह से कर सकते हैं। और जब भी बर्तनों को रखें ना तो इस तरह से जो बर्तनों को है ना रखें कि उनका सारा पानी नीचे ड्रॉप हो जाए। तो स्पेशली जो प्लेट्स वगैरह होते हैं ना, जब आप उनको इकट्ठे रख देते हो तो चाहे आप शाम को उठाओ वो गीली ही मिलेंगी। तो बर्तनों को हमेशा ऐसे ही यूज़ करें। इस तरह की बास्केट आप यूज़ कर सकते हैं। साथ में जैसे मैंने जो बताया ना टावल आप उसको यूज़ कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं मेरे सारे बर्तन उल्टे रखे हैं, बर्तनों को सीधा ना रखें। <laughs> तो ये हमेशा मेरे साथ इशू रहता था, जब भी अगर मेरे पास हाउस हेल्पर होती थी ना तो उसको भी मैं स्ट्रिक्टली इंस्ट्रक्ट करती थी कि ऐसे ही बर्तन आपको रखने हैं, इससे वो सूख जाते हैं। तो चलिए मेरा किचन हो गया है नीट एंड क्लीन और उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आप लोग को पसंद आई होगी। आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए बाय।